My dear student, यहाँ पे नेक्स्ट एक क्वेश्चन हम ले रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें बोल रहा है कि find the value of k। ठीक है, अब देखो फैक्टर थ्योरम का यूज करके हमें के की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन कर रहा है find the value of k if x minus one is a factor of x minus one, x minus one is a factor of, ठीक है, जैसे इसके पहले वाले क्वेश्चन हमने किया था फैक्टर ऑफ पी एक्स में से यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। कोई एक पॉलिनोमियल दिया है, वहाँ पे एक के उसमें इन्वॉल्व है, ठीक है, और वहाँ से जानना चाहता है कि के की वैल्यू क्या होगी अगर x minus वन मीन्स एक लीनियर पॉलिनोमियल जो है पी एक्स हमारा जो पॉलिनोमियल है उसका एक फैक्टर है। तो देखिए उसके लिए क्या करते हैं, वो सिंपल तरीका है, वही तरीका हम यहाँ भी अप्लाई करेंगे कि अगर वो फैक्टर है, ठीक है, अगर हम यहाँ पे बात कर लिए कि if x minus one, x minus one is a factor, is a factor of P x, then by factor theorem P of one must be zero. ये हमको पता है, ठीक है, कि x माइनस ए अगर किसी भी पॉलिनोमियल का, किसी पी एक्स पॉलिनोमियल का फैक्टर है तो P of A equal to zero ऐसा होता है। हमने फैक्टर थ्योरम में ये पढ़ा था, ठीक है। तो ऐसे यहाँ भी इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि x minus one is a factor of the P x, then what is the value of k. तो हम सबसे पहले तो ये करेंगे, पी ऑफ वन निकाल के क्या करेंगे, उसको जीरो के बराबर करेंगे। अब देख लेते हैं हमारे पास पी एक्स क्या है, तो पी एक्स गिवन यहाँ पे है, P x is equal to x square plus x plus k, ठीक। और जो पॉलिनोमियल हमारे पास दिया क्या दिया है, एक्स माइनस वन दिया, तो एक्स माइनस वन को हमने जीरो के बराबर किया, तो यहाँ से एक्स बराबर कितना हो गया, वन आ गया। तो हमें क्या निकालना, P of one, P of one is equal to कितना हो गया, वन का स्क्वायर प्लस वन प्लस के। अब यहाँ से क्या मिल गया, वन का square one, one plus one कितना हो गया, टू, टू प्लस के, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि two plus k P of one is equal to two plus k by factor theorem, by factor theorem कह सकते हो, या तो ये कह सकते हो since x minus one is a factor, is a factor, then P of one must be zero. X minus one factor एक क्वेश्चन में दिया है, तो इसका मतलब क्या, पी ऑफ वन क्या होगा, जीरो के बराबर होगा। अब हम जब पी ऑफ वन को जीरो के बराबर करते हैं, it means you have to equate two plus k is equal to zero. अब यहाँ से बताइए के बराबर कितना मिलेगा, के बराबर माइनस टू। सिंपल ऐसे ही करना है, कोई भी क्वेश्चन हो उसमें आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। चलो हम फैक्टराइजेशन ले लेते हैं इसका। कोई भी और भी क्वेश्चन अगर हम देखें तो हमारे पास एक थर्ड क्वेश्चन और आ रहा है। मान लो थर्ड वाला थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है, बट देख लेते हैं क्या है यहाँ पे। P x is equal to k x square minus root two x plus one. अब देखो यहाँ भी आपको के की वैल्यू निकालना है और क्या दिया है कि x minus one is a factor, is a factor then तो यह क्या करेंगे, एक्स माइनस वन को हम जीरो के बराबर कर दें, यहाँ से एक्स बराबर कितना मिल, वन मिल गया, तो पी एफ वन यहाँ भी निकाल लो। पी एफ वन का मतलब कितना, के इंटू वन का square minus root two into one plus one, ठीक। यहाँ से आपने क्या देख लिया कि पी वन इक्वल टू यहाँ पे मिला हमें कितना, k minus root two, root two into one minus root two plus one है, तो यहाँ पे प्लस वन कर दिया चूँकि। अब देखो ये पी वन है जो कि ये एक्स माइनस वन इसका फैक्टर है, so P one must be zero, so for value of k, for value of k, k minus root two plus one is equal to zero. अब आप जैसे जीरो के बराबर करते हैं तो आपको यहाँ पे के वेरिएबल इसके लिए सॉल्व कर लो। So k is equal to ये रूट टू हमारा उधर गया तो कितना हो गया आपका, पॉजिटिव रूट टू हो गया, वन उधर गया तो कितना माइनस वन, तो के बराबर कितना आ गया हमारा रूट टू माइनस वन। के बराबर कितना आ गया रूट टू माइनस वन। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि क्वेश्चन नंबर थ्री जो हमारा है find the value of k, इसमें सारे क्वेश्चंस को कैसे करेंगे। ओके, चलिए देख लेते हैं कि हम फैक्टराइज क्वेश्चन नंबर फोर को फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमारे पास दिया है, क्वेश्चन नंबर फोर में दिया फैक्टराइज, मैं बोल रहा है कि twelve x square minus seven x plus one.
अब यहाँ पे देखो, जैसे हमने क्लास एट्थ में पढ़ा था, जस्ट वही काम यहाँ पे करने वाले हैं। तो जब भी A x square plus b x plus c के फॉर्मेट का कोई भी एक्सप्रेशन दिखता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस ए का सी के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे यहाँ पे ट्वेल्व है, ट्वेल्व का हम वन के साथ क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। और वही काम हम साठ, ये काम हम क्या करते हैं, बहुत छोटे में कर लेते हैं, ठीक है। तो ट्वेल्व का हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, ट्वेल्व इंटू वन कर लिया, कितना आया हमारा, ट्वेल्व आ गया, ठीक। ट्वेल्व का ऐसे फैक्टर करते हैं जिसको कि ऐड करें तो हमारे पास क्या आ जाए, माइनस सेवन आए, ठीक। तो ट्वेल्व के हमारे पास दो फैक्टर होंगे, पहला तो होगा फोर इंटू थ्री और भी क्या होगा, minus four into minus three. देखो फैक्टर तो और भी हो जाएंगे, लेकिन चूँकि यहाँ पे सेवन दिया है तो हमने यहाँ पे तुरंत सोच लिया है कि फोर थ्री कितना हो तो सेवन होता है और फोर थ्री या कितना होता है, ट्वेल्व होता है। तो यहाँ पे जब फोर और थ्री को ऐड करेंगे ये तो इसको सेवन मिलेगा, यहाँ से सेवन मिलेगा। लेकिन अगर माइनस फोर और माइनस सेवन थ्री को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस सेवन मिलेगा। इसका मतलब हमें इसको नहीं लेना है, किसको लेना है, इसको लेना है। यही आपके काम का है। तो क्या कर लेते हैं इसमें देखिए, अब अब हम यहाँ पे फिर से इसको ऐसे कर सकते हैं, twelve x square minus four x minus three x, ठीक है, और प्लस वन। देखो यहाँ पे हमने क्या किया कि जो सेवन जो मिडिल टर्म था उसको स्प्लिट कर दिया दो पार्ट में, है माइनस सेवन, माइनस सेवन को हमने ऐसे लिख दिया, और माइनस सेवन को ऐसे लिखने का तरीका मिला कहाँ से, ट्वेल्व का फैक्टर किया, ट्वेल्व के दोनों फैक्टर को हमने क्या किया, ऐड कर लिया। ऐड किया तो कितना, माइनस फोर और माइनस थ्री था, दोनों को ऐड किया तो माइनस सेवन आता, इसीलिए माइनस सेवन यहाँ पे इतना रखा गया। अब देखो हमारे पास कितना टर्म है, अब यहाँ पे देखो ग्रुप में बना लो, इसको एक साथ लिख लो, इसको एक साथ लिख लो। तो हमारे पास क्या हो गया, यहाँ से फोर एक्स कॉमन भी ले सकते हैं, four x taken as a common. यहाँ पे कितना बचा, फोर थ्री जा मीन्स थ्री एक्स बचेगा, ठीक है। अब कॉमन लेने आपको आना चाहिए। यहाँ क्या बचा, वन, चूँकि फोर एक्स हमने क्या किया, ट्वेल्व एक्स में स्क्वायर में डिवाइड किया तो थ्री एक्स मिला, ठीक है, और फोर एक्स में फोर एक्स डिवाइड वन मिला। अब यहाँ से देखो माइनस वन कॉमन लिया, अंदर क्या हुआ हमारा, थ्री एक्स माइनस वन। देखो थ्री एक्स माइनस वन यहाँ भी है और थ्री एक्स माइनस वन यहाँ भी है, तो थ्री एक्स माइनस वन हमने कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचा यहाँ पे देखो फोर एक्स बचा, यहाँ क्या बचा माइनस वन बचा। तो थ्री एक्स माइनस वन और फोर एक्स माइनस वन ये आपका फैक्टर हो गया। तो फैक्टर का मतलब ही होता है कोई भी एक्सप्रेशन हमारा अगर इस तरीके से लिखा हुआ है प्लस माइनस से कनेक्टेड है, तो इसका मतलब हम उसको इस ब्रैकेट के फॉर्म में हम सेपरेट कर दें, ठीक है। ब्रैकेट के फॉर्म में अगर हम उसको जो है कि अरेंज कर देते हैं मीन्स, तो हम बोलते हैं कि हमने फैक्टर कर दिया, क्योंकि इसका अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस आपको यही वाला चीज़ मिलेगा, इसीलिए होता है, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, एक क्वेश्चन और देखते हैं। यहाँ पे मान लो हमारे पास है थ्री एक्स स्क्वायर, फोर्थ वाला देख लेते हैं, three x square minus x minus four. अब देखो यहाँ भी वही चीज़ है, थ्री और फोर का, थ्री और माइनस फोर का हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना हुआ, थ्री इंटू माइनस फोर कितना मिला हमें, माइनस ट्वेल्व मिल गया। अब माइनस ट्वेल्व के दो फैक्टर कौन कौन से हो गए। अब देखो जब भी निगेटिव आए, जब भी प्रोडक्ट निगेटिव आता है तो that means आपको ये समझना है यहाँ पे पॉजिटिव भी है और निगेटिव भी है, ठीक है। तो आप यहाँ पे कर सकते हैं क्या, और यहाँ पे एक तो फैक्टर हो जाएगा सिक्स इंटू माइनस टू और दूसरा क्या हो जाएगा minus four into three. Factor बहुत होंगे लेकिन हमें यहाँ पे देखो क्या ऐसा चाहिए जिससे कि इसका जो एडिशन हो कितना हो जाए, माइनस वन आ जाए, ठीक। अब माइनस फोर और थ्री को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, माइनस वन ही आएगा। वो चीज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक। देखो यहाँ पे कैसे हो रहा है, तो three x square minus four x plus three x minus four, ठीक है। अब देखो हमने क्या किया कि इसको अगर ऐड करेंगे तो माइनस एक्स ही आएगा, इसलिए हमने इस वाले फैक्टर को अरेंज किया। अब यहाँ पे देखो क्या, थ्री एक्स इसका एक ग्रुप बना लेते हैं, इसका यहाँ ग्रुप बना लेते हैं, तो three x square minus four x और plus three x minus four. यहाँ पे देखो हम एक्स कॉमन लिया तो क्या मिल जाए हमें, थ्री एक्स माइनस फोर। यहाँ हमने यहाँ पे दोनों में कुछ कॉमन नहीं तो वन कॉमन ले लेते, क्या मिला थ्री एक्स माइनस फोर। अब देखो दोनों में हमें क्या मिलेगा, थ्री एक्स माइनस फोर दिख रहा है तो थ्री एक्स माइनस फोर हमने यहाँ से बाहर निकाल लिया, और यहाँ क्या बचा एक्स, यहाँ क्या बचा प्लस वन। देखो वो भी आपका अरेंज हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में हम स्प्लिट टू मिडिल टर्म का ही यहाँ पे यूज है, बस यहाँ पे अंदर क्या है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन नहीं है, इसलिए एक्स स्क्वायर के साथ जो भी कोएफिशिएंट है उसका हम क्या करते हैं आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट जो है इसका हम क्या करें, देखो माइनस आपस में क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पे आप यहाँ पे देख पा रहे हो थ्री का इसके साथ मल्टीप्लाई किए, माइनस ट्वेल्व आया, इसका फैक्टर यहाँ पे निकाल लिए, इस फैक्टर से हम काम चला लिए। ओके, तो इस तरीके से करते हैं।